नमस्कार दोस्तों मैं संजय चौधुरी बुबाई इफ टेक यूट्यूब चैनल की तरफ से आप लोगों को स्वागत करता हूँ आई होप आप लोग सब ठीक है और एकदम बिल्कुल फाइन है तो चलिए आज पियान रोल के बाड़े में डिसकस करेंगे केक वाक बाई बैंडलेब में केक वाक बैंडलेब के तरफ से एक फ्री डौ है बहुती बढ़िया बहुती पावरफुल डौ है और 2021 में अगर आपक दूसरा कोई डौ का ज़रूरत नहीं होगा तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो यहां पर देखिए यहां पर दो आप्शन दिया गया है एक है निव प्रोजेक्ट बिसेंट प्रोजेक्ट आप अगर रिसेंट प्रोजेक्ट में रहेंगे तो फिर आपका देखिए बहुत सार आप्शन खुल जाता है हम लोग इतना सार आप्शन की भी ज़रूरत नहीं है हम लोग सिर्फ एमटी प्रोजेक्ट में काम करेंगे तो यहां पर लास्ट वाले में जो एमटी प्रोजेक्ट है इसमें क्लिक करेंगे तो यह प्रोजेक्ट खुल रहा है इंटरफेस रेडियो ने में थोड़ा टाइम लेता है और यह इंटरफेस रेडियो हो गया सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे प्रोजेक्ट का सेटिंग कर लेंगे यहाँ पर देखिए यह वाल आप्शन यहाँ पर कुछ नंबर दिखा जा रहा है इसमें अगर हम क्लिक करेंगे तो एक विंडो खुल जाएगा जिसमें आप लोग अपना जो प्रोजेक्ट का सेटिंग है सेंपल रेट है वो सब आप ठीक तरह से सेटिंग कर सकते है तो चलिए हम लोग जो सेंपल रेटिंग है वो है इसको इसी को रहने देते है बफर साइज यहां पर फास्ट होगा और यहां पर सेफ होगा तो हम लोग क्या करेंगे यहां उसको थोड़ा सा घटा देंगे थोड़ा सा बहुत जादा नहीं थोड़ा सा घटा के एपलाई कर देंगे और क्लोज कर देंगे उसके बाद हम प् में सेटिंग होता है तो चलिए देख लेते सेम प्रोसेस यहां पर देखिए यहां पर 120 लिखा हुआ है और यहां पर माउस ले जाते ही इसका टेंपो दिखा राए 120 कुछ नहीं करेंगे सिर्व यहां पर क्लिक करेंगे और यहां पर 100 कर देंगे और एंटर दबा देंगे तो यह 100 हो गया और इसका snap हमेशा on रखना चाहिए यह वाला snap है इसको off रखेंगे तो problem होगा इसको on रखने रहने दीजिए और अभी समझते interface को यह interface क्या है उपर वाला जो है यह है tools bar यह menu bar यह effect panel है और यह मीडिया ब्राउजर हम effect panel के बारे में बाद में बात करेंगे effect panel को थुरा collapse कर देंगे और effect को collapse करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा यहां पर देखिए छूटा वाला एक double arrow है इसमें क्लिक कर देंगे तो यह collapse हो गया और यह वाला channel rack है channel rack मेरा बड़ा हो गया है अब यहां पर आके यहां पर देखिए इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं इसको हम ऐसे छोटा बड़ा कर सकते हैं इसको बीच में लाएंगे तो यह बाला जो माउस है माउस कोईन ये डॉबल ऐ्रो में अगैए ब्गोड ब्लैस्ट मुझे बड़ा ये फ्लिस्टा स्क्षाण्व फिस से要उस्थ यह तो इसको थोते कर देंगे ज्यादा नहीं थोताी कर देंगे तक चलिया हम लोग सेट डिया प्रोजेक्ट सेटिंग को को चैनल रैक को हमने छोटा कर दिया हो प्लेलिस्ट को बड़ा कर दिया हो और अभी एक वर्चॉल इंस्ट्रूमेंट इसमें कॉल करना है कैसे कॉल करेंगे चले देखते हैं तो चलिए दोस्तों एक यहां पर एक वीस्टी इसको कॉल कर लेते हैं अपना प्रोजेक्ट में यहां पर आप देखेंगे यहां पर बहुत सार आप्शन दिया गया है प्लागीन्स में आके अगर हम यह आडियो एफेक्स में डिफॉल्ट रहता है हमको यह नहीं चाहिए यह यह भी हमको नहीं चाहिए हमको चाहिए यह वाला इंसार्ट वर्च्वाल इंस्ट्रूमेंट यह च्छोड़ा वाला प्यानो वाला एक सिंबॉल है यहां पर क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए कैटागोराइजड आपका मीडिया ब्राउजर में आपका अपने भीस्ट प्लागिन है क्वा के साथा है और यह द्लाइ मैंने इसको डाउनलोड किया हूंँ अदर की इसको क्म क्रेंगे तुछलिए इसको कॉल करना करनिये क्ली क्या करना होगा सिंपल है बहुत है आसान है इसको लेट क्लिक से से जिलेक्ट करेंगे और इसको ड्रैक करके चैनल रेक्ट के ऊपर ड्रैक कर देंगे तो यहां पर देखिए यहां पर एक ऑप्षन खुल जाता है तुरंद बाधी simple instrument pack यह इसमें टीक होना चाहिए उसके बाद ओके कर देंगे तो यह थोरा टाइम लेता है और यहाँ पर आप देखिएगा यहाँ पर आपके इंस्ट्रुमेंट आ जाएगा यह देखिए इंस्ट्रुमेंट आ गया है अब इधर हम आएगे अब इधर जूम करेंगे तो देखिए यहां पर दो ऑप्शन दिया गया है यहां पर देखिए एक रिस्टोर स्ट्रिप साइज मतलब यह को लैप्स है अभी इसको यहां पर क्लिक करेंगे तो यह नीचे खुल जाएगा और यहां पर देखिए इसका इंस्ट्रुमेंट जो तो देखिए यहां पर देखिए धर शीमबल दिया गया है एक रवला आईकोन है प्यानो का एक छोटी सब्सक्तिक करेंगे रबंध alla ले आईकोडी करेंगे तो यहां पर आग्न्या पीया न॥ा चल खुल जाता है और यहां पर देखिए पर म 내용 लिखा हुआ है इस को क्लिक करेंगे इसका रिवाप को थोदा सा बढ़ा देंगे और बादेंगे जो के ऐसे विसको साथ को छ्यर्खानी ना करते हुए इसको क्लोज कर देंगे और ये आ गया अब दिखिये अब हमको पीप्वारोल खोल लेना चाहिए यह पियानों को कैसे खुलते पियानरोल खुलते हैं यह जो track बन गया है इस track के OPPER Double Click करें गे तो पियानरोल खुल जाएगा अब पियानरोल को हिम रिसाइज करेंगे जहरों यहां पर देखिए यहां पर विव है विव के उपर एक काला सा बॉडर आ गया है इस बॉडर के उपर माउस पॉइंटर को लाएंगे तो यह डबल एरो आप एंड डबल एरो में कनवर्ट हो जाएगा इसको उपर खीज देंगे तो यह हो गया प्यानो रोल मेरा बड़ा हो अब यहां पर देखिए एक सेटिंग करना होगा इस कोने में अगर आ जाएंगे तो आप देखिए यहां पर एक ऑप्शन दिया गया है यह वाला एक डॉटेड एक मतलब ग्राफ बना हुआ है इधर और इसको अगर हम आउन कर देंगे तो साइड में एक नंबर खूल जात अगर यह ओफ रहा तो यह गलोबल सेटिंग के हिसाब से कंप खरेंगा ग्लोबल क्या होता है मैं आपको दिखाता हूं पेले की जुन क्लसिक को हम कट देथे08 का ग्रेंगे आ पर कॉंसुल को बी कार देंगे अप देखिए यहां पर एक सेटिंग दिया गया है क्या वाला स एक हिसाब से यह स्नैप को पकरता है कि यहाँ पर हम इसको वान वाई 16 कर देंगे और इसको अन करेंगे और यहां पर भी 16 होगा तो यह पूरा सनैप में जाएगा यह अब ध्यन में रखिएगा तो चलिए अब शीफाइब से कुछ बनाने की कोसिस करते हैं यहां पर हम सीफा नादिका होता है मैं लेब में कि वो क्या है यहां पर देखिए यह अप्षिन दिया गया है इस ऑप्षन में मपने एडिट तुल है सिलेक्स टूल है और अच्छी एक चीज आपको बता देते हैं इसको अगराउं ड्रागन ड्रॉप करेंगे तो यह दीखिए यहां पर बहु को on-off करना है यहां पर देखिए दो option दिया गया है यह metronome का जो line है यह metronome का symbol आपको देख रहा है metronome setting आप यहां पर क्लिक कर सकते लेकिन वो उसमें मेनू खुल जाएगा आप कर सकते हैं यह बहुत इजी तरीका हम आपको पता देटा है यह जो है यहां पर देखिए लिखा हुआ है metronome during record मतलब आप जब record बटन चाप दबाएंगे record करेंगे किसी मीडी को तब जाके यह metronome का sound चाते हैं तो यहां पर on कर दीजिए जेनरली यह on रहने से कुछ problem नहीं होता लेकिन हम लोग सुने जब सुनेंगे जब करेंगे तब इसको आफ रखेंगे यह on हो गया है यह लो हो गया मतलब यह on हो गया है अब देखिए यहां पर हम अगर प्ले बटन दबाएंगे तो यह कि टिक टिक का sound आपको सुनाए देगा इसका यह BPM कौन सा दे रहा है यह वाला जो 100 BPM हमने सिट किया है इसी हिसाब से यह दूसरों टिक टिक करता रहेगा यही इसका रिदम है और इसको हम सिम्प्ली किसी नोट के उपर हम ड्रैग करेंगे आप यहां पर भी इसको बजा के सुन सकते हैं तो चलिए यहां पर ड्रैग करते हैं यह मेरा एक ड्रैग हो गया है आप माउस को लिप बटन को प्रकर करक तो यह ड्रॉ हो जाता है दूसरो अप्शन मुझे तीन नमबर में मतलब तीन बाड में यह देखिए एक दो तीन चार ऐसे नमबर दिया जाता है तीन नमबर बाड से मुझे और एक सी चाहिए तो मैं यहाँ पर सिर्फ डबल क्लिक करूंगा तो इसी का हिसाब से मतलब इसका बनाता है इसको हम डाय बाय खीचेंगे तो यह स्नैप होता हुआ यह छोटा बड़ा होगा यहां पर और एक देखिए अब लास्ट में क्या क्या मैंने इसको मैंने यह सिलेक्ट था अब यहां पर डावड क्लिक करेंगे तो देखिए इसी का हिसाब से वह बनाता है मतलब सिलेक्ट जो है उसी का हिसाब से यह बनाता है यह थोड़ा बड़ा हो गया मैं इसको एक छोटा कर दूँगा अब देखिए अब जी चाहिए मुझे यहां पर सपोज को ले लेते हैं यहां पर डबल क्लिक करेंगे हाप कहा है यह वाला यह है मैं थोड़ा गलती कर दिया हूँ इसको हम छोटा कर देंगे इसको यहां पर अब ठीक है अब इमे मुझे एक मीडी नोट चाहिए इसको यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो यह आ गया अब यहाँ पर जी में और एक चाहिए मुझे तो एक कॉड बन गया है यहाँ पर देखिए अब इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ यह सिलेक्ट हो गया है अब डबल क्लिक करेंगे तो इसी का जो लेंथ ह है से यह मेरा एक छोटा वाला कॉट बन गया इसको प्ले करकर सुनते हैं कि चलिए और एक कोट बना लेते हैं एफ यह जी का कुछ कॉट बना लेते हैं यहाँ पर देखिए जी का सिंबॉल है दो गलिक किया उसके बाद एक दो तीन चार चार बड़ तक कौट करेंगे और इसके बाद तीन एक दो तीन यह जी मिजर कोट बन गया है अब इसको थुरा काट देंगे हम हम मी को बन गवाल इसको मतलब यहाँ पर एक सि कोट ड्रॉ करने अब किसी किसी नोट को हमको डिलीट करना है कैसे डिलीट करेंगे डिलीट करने का तरीका भी बहुत आसाल है कि दिखिए माउस पॉइंटर का खेल है सब कुछ अभी माउस पॉइंटर क्या है पेंसिल का बना हुआ है अब इसको किसी नोट के ऊपर लेके जाएंगे तो यह चार एरो मे Sheta Convert हो गया है अब इसको हम डब राइट क्लिक करेंगे तो यह डिलीट हो जाएगा देखा आपने डिलीट हो गया चलिए इसको हम इसको करते हैं इसका लेंद को ले लिया डिलेट करने के बाद अब इफ मुझे चाहिए यह एफ है एफ में जो का इक कॉर्ड बनाते हैं चार बार तक गया और यह तीन बार तक इफ में जो का कॉर्ड है चलिए अब सुनते हैं अब इसको हम अब एक साथ एक साथ हम चार पाच नोट को अगर डिलीट करेंगे तो कैसे डिलीट करेंगे यह भी बहुत सिंपल है देखिए राइट लिक करेंगे राइट लिक करने के बाद इसको हम सिलेट करेंगे और तीनों को एक साथ खीच के बढ़ा कर देंगे मतलब एक बार तक मुझे चाहिए था अब देखिए कॉपी पेस्ट हम कैसे करेंगे किसी भी नोट को यह भी बहुत आसान है फेले ये सी को मुझे ये 4 बार से 5 बार तक चाहिए प्राइट करूंगा डैक करके इसको चलून ये और पर यह कॉपी पेस्ट हो गया है बहुती आसान है बहुती इजी है अब जो पियानो रोल का जो स्क्रीन है इसको जूम इन जूम आउट कैसे करेंगे बहुती आसान है देख लिजिए मैंने मिडल पॉइंट में इस प्ले हिट को मिडल पॉइंट में रखा हूँ अब आल्ट दबाके मतलब कीबोर्ड से आल्ट की को प्रेस करके माउस हुईल को हम छोटा बड़ा करेंगे तो यह देखिए यह जूम इन जूम आउट हो रहा है बहुती आसान है और कंट्रोल करेंगे इसके उपर हम थोड़ा कुछ नोड्स भी क्रेट कर लेते हैं मत्तब मेलोडी कि वी ने चाहिए मुझे कि सी कि डी कि अफ के अपको अपλάक कर सुनते हैं डबलू दबाएंगे तो यह प्ले जो प्ले हैड है यह एकदम पहले चलाएगा देकिए लिए पर भी यह है यह तो यह ऐसाँ दम सामने चला जाता है मतलब एकदम शुरूबाती पोजीशन में चला जाता है चलिए इसको एक बार शुनते हैं कि कुछ नोट यहां पर भी बना लेते हैं कि एप से बनाएंगे चलिए फिर सुनते इसको डबलू दबा के पहले कि एप से बनाएंगे दबलू कि दबलू दबा के पहले बहुत ही अच्छा मेलोडी बन गया है आप इसी के साथ खेलते हुए आप कीबौर्ड से बजा सकते हैं बना सकते हैं कीबॉर्ड में अगर कुछ प्रेस क्विटर कीबोर्ड इसको क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए कम्पिटर कीबोर्ड खुल गया है अब इसको मतलब अभी जो इंस्ट्रूमेंट सेलेक्टेट है उसी का सांड आपको देगा यहां पर आपको ओप्टेट दिखाएगा यहां पर अब और को कैसे चन्ज करेंगे एक्स दबा के औक्रेट चेंज कर सकते देखिए जिट दबाके प्रिवीयस ओक्टेट एक्स दबाके नेक्स यहां पर देखिए इसका जो कलर है वो डाइबाय हो रहा है मतलब अक्टेट चेंज हो रहा है फिर से में अक्टेट चेंज किया कि इसको नीची की तरफ दे देते हैं यहां पर जाता के मुझे डिस्टर्ब ना करिये तो दोस्तों आज के लिए यही था आज का ट्यूटोरियल प्यान रोल के उपर बहुत ही सिंपल और का ट्यूटोरियल थे आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए इसके बाद हम इसमें कैसे नोट बनाया जाता है कैसे नोट के उपर इफिक्स लगाया जाता है एक्यू किया जात तो दोस्तों आज के लिए इतना ही मुलक आथ होगा दूसरे एक वीडियो में दूसरे एक रिटूरियल में